ऑटिज्म के बारे में जागरूकता के लिए गुरुग्राम के स्कॉटिश हाई इंटरनेशनल स्कूल में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस फॉर ऑटिज्म अवेयरनेस का आयोजन किया गया, जिसमें विश्व के अमेरिका, चेक रिपब्लिक, जर्मनी, ब्रिटेन, मलेशिया और नेपाल आदि देशों के डेलीगेशन ने भाग लिया। इसके अलावा लगभग 200 डेलीगेशन भारत के विभिन्न शहरों के स्कूलों से भी शामिल थे। इस कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य ट्रू लर्निंग और ट्रू शेयरिंग था।
स्कॉटिश हाई इंटरनेशनल स्कूल ने ये एक ईयरली कॉन्फ्रेंस है, तो इस साल हमने सोचा था कि हम इसको एक ऐसा लेवल देंगे जिसमें कि ट्रू लर्निंग, ट्रू शेयरिंग होएगी। तो ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है इसमें USA, Malaysia, check Republic, Germany, Great Britain, Nepal, इन सबसे डेलीगेट्स आए हैं। हमारे पास करीब 200-250 डेलीगेट्स हैं जो कि बहुत स्कूलों से हैं, faridabad से हैं, noida से हैं, delhi से हैं, gurgaon से हैं, चंडीगढ़ से हैं और इन सब कंट्रीज से हैं। स्पेशल एजुकेटर्स हैं, टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं। और सबसे बड़ी बात इस कॉन्फ्रेंस की है कि नॉर्मली एक ऑटिज़म की कॉन्फ्रेंस या डिसेबिलिटी की कॉन्फ्रेंस डिसेबिलिटी के लोगों के बिना होती है, तो इस कॉन्फ्रेंस में इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड पर्सन्स भी हैं और उनकी वॉइस भी है। इनफैक्ट ओपनिंग स्पीच ही एक इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड पर्सन ने दी है और वो बैठे हुए हैं और उनकी वॉइस भी हमें सुनने को मिल रही है। सो ये कॉन्फ्रेंस मुझे लगता है कि एक शायद भारत की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें इतने देशों की का, का रिप्रेजेंटेशन है और इतने सारे टॉपिक्स इसमें पढ़े गए हैं।
इससे पहले भी भारतीय विश्व के अन्य शहरों में अनेकों बार ऑटिज्म कॉन्फ्रेंस आयोजित की जाती रही हैं, लेकिन वो कॉन्फ्रेंस ऑटिज्म पीड़ितों के बिना आयोजित होती रही हैं। लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में ऑटिज्म पीड़ित बच्चे भी मौजूद थे। इस कॉन्फ्रेंस की खास बात यह थी कि इसमें मेडिकल लैंग्वेज यूज नहीं की गई थी, बल्कि इसमें प्रैक्टिकल इश्यूज लिए गए थे कि अभिभावक ऑटिज्म पीड़ित बच्चों को कैसे हैंडल करेंगे और उन्हें कैसे पढ़ाएंगे। और उनके बाद यही सभी जानकारियां यूथ लीडर्स को देनी है कि ऐसे बच्चों में क्लास को कैसे पढ़ाया जा सकता है।
इस कॉन्फ्रेंस में ज़्यादातर मेडिकल लैंग्वेज, टेक्नोलॉजिकल लैंग्वेज नहीं यूज़ की गई है। इसमें हमने मुद्दे लिए हैं प्रैक्टिकल इश्यूज, पेरेंट्स को बच्चे कैसे हैंडल करेंगे, बच्चों को कैसे पढ़ाना है, बच्चों को बढ़ाना कैसे है, अवेयरनेस कैसे रखनी है, सिम्टम्स कैसे देखने हैं, पहचानना कैसे है, उसके बाद उसमें इंटरवेंशन कैसे करनी है। फिर यूथ लीडर्स को बताना है कि आप क्लासरूम में, स्कूल में, वर्क प्लेस में उनके साथ कैसे उनकी स्ट्रेंथ्स को यूज़ कर सकते हैं, और केयर टेकर्स को बताना है कि वो किस तरीके की इंटरवेंशन कर सकते हैं। और ये रेवोल्यूशन जो है ऑफ इंक्लूजन, ये बढ़ती ही जा रही है। मैंने पिछले करीब 10-15 सालों में देखा है कि जहाँ पे लोग पहचानते भी नहीं थे, इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड लोगों को और उन पर रादर हंसते थे, आज वो उनके कॉलीग्स बन गए हैं और उनके साथ जाते हैं, उनके साथ बैठते हैं, उनको नौकरियां देते हैं।
इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने पहुंचे जर्मनी के स्टीफन कोएन से जब पूछा गया कि क्या यूरोप के देशों में भी ऑटिज्म पीड़ित बच्चों को क्लास में अन्य बच्चों के साथ पढ़ाया जाता है, तो उनका मानना था कि उन्हें इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन उन्होंने भारत और एशिया के अन्य देशों में इस पहल का स्वागत किया और कहा कि ये एक बड़ी अच्छी पहल है और इससे उन बच्चों में भावनाएं अलग नहीं आती और वो अन्य बच्चों की तरह स्कूल में शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं।
I don't know where that comes from. Maybe it's, it's also sometimes regulated by, obviously it's all financially, and they say we have the resources to give specific education to autism or intellectually disabled or the non-mainstream. But what I can see in Asia, this inclusive education just went on and is actually beyond whatever. I have traveled around Asia and I've seen many, many countries, Thailand, Malaysia, Singapore, Hong Kong, China, Macau, and India. It is an outstanding testimonial because inclusive education actually works, but it needs all sort of hands and, and forces together. And somehow I don't know why it works. It works in Asia and it works in India, and it specifically works in that school. Trust me on that.
पिछले कई वर्षों से ऑटिज्म रिसर्च सेंटर के india हेड द्वारा चलाए गए जागरूकता अभियान का सबसे बड़ा फायदा यह हुआ कि अब भारत में ऑटिज्म पीड़ित बच्चों को अभिभावकों के साथ-साथ स्कूलों में भी अध्यापक पहचानने लगे हैं और उन्हें बेहतर शिक्षा देने के साथ-साथ उन्हें बेहतर जिंदगी जीने के गुर भी सिखा रहे हैं।